नमस्कार, मैं Prahlad Kumar Meena, associate professor, political science, BSR government arts college, Alwar. पिछली क्लास में हमने प्लेटो के साम्यवाद संबंधी विचारों का अध्ययन किया या उसके बारे में जाना। प्लेटो आदर्श राजा की प्राप्ति के लिए परिवार व संपत्ति के साम्यवाद की बात करता है और आदर्श राजा की प्राप्ति के लिए ही वो एक अपने शिक्षा प्लान देता है, शिक्षा योजना देता है। ऐसा नहीं है कि प्लेटो ने साम्यवाद संबंधी कोई मौलिक विचार दिए हैं, लेकिन फिर भी उनमें कुछ नया प्लेटो ने जोड़ा है। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने देखा कि कुछ राज्यों में, कुछ यूनान के नगर राज्यों में भूमि पर सामूहिक अधिकार की बात थी, उत्तम संतान की प्राप्ति के लिए अपनी पत्नी को दूसरे व्यक्ति के पास भेजने की परंपरा भी मिली है। तो उस संदर्भ में कह सकते हैं कि कुछ हद तक यूनान में या यूनान के नगर राज्यों में साम्यवाद संबंधी विचार देखे जा सकते हैं या उस समय भी, तत्कालीन समय में भी कुछ ऐसे विचार थे जैसा कि प्लेटो ने परिवार के सम साम्यवाद के बाद बारे में बताया है और संपत्ति के साम्यवाद के बारे में बताया है। आज हम इस क्लास में प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद के संदर्भ में चर्चा करेंगे कि आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद में क्या अंतर है। क्योंकि प्लेटो ने बहुत पहले अपने साम्यवाद की बात रिपब्लिक में बताई थी और आधुनिक साम्यवाद बहुत बाद की बात है, जिसमें कई सारी चीज़ों में आज अंतर देखा जा सकता है। तो जो अंतर बताया गया है, पहला अंतर है उद्देश्य या लक्ष्य का अंतर। जो प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद में अंतर है, वो पहला अंतर है उद्देश्य या लक्ष्य का अंतर। प्लेटो के साम्यवाद का लक्ष्य राजनीतिक है। प्लेटो साम्यवाद की स्थापना या व्यवस्था की बात इसलिए करता है कि आदर्श राज्य की स्थापना हो सके और समाज में न्याय व्यवस्था स्थापित हो सके। इसलिए प्लेटो के साम्यवाद का लक्ष्य राजनीतिक है और वह विशिष्ट प्रकार की आर्थिक योजना या साम्यवाद के आधार पर राज्य में भ्रष्टाचार तथा लोभ को समाप्त कर सुशासन स्थापित करना चाहता है, जबकि आधुनिक साम्यवाद का मुख्य लक्ष्य आर्थिक है और वह विशेष प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था के आधार पर आर्थिक असमानता को समाप्त करना चाहता है। जो पहला अंतर बताया गया है वो लक्ष्य का या उसका उद्देश्य क्या है इसके बारे में बताया है। प्लेटो का, प्लेटो के साम्यवाद का लक्ष्य राजनीतिक है और वो राजनीति के माध्यम से सुशासन की या अच्छे शासन की बात करता है या आदर्श राज्य की बात करता है और उसके आधार पर सुशासन और न्याय की बात करता है। आधुनिक साम्यवाद का मुख्य लक्ष्य आर्थिक है और वो आर्थिक असमानता को समाप्त या उसको ज़्यादा उसमें अंतर नहीं रखने की बात आधुनिक साम्यवाद करता है। दूसरा जो अंतर बताया गया है, वर्गों के आधार पर भेद का अंतर। आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद का दूसरा अंतर वर्गों के आधार पर जो भेद का अंतर है वो है प्लेटो, चूँकि प्लेटो भी समाज के तीन वर्ग बताता है, शासक, सैनिक और उत्पादक। और आधुनिक साम्यवाद में ऐसा कोई साम्यवाद को लेकर ऐसा कोई अंतर नहीं माना गया है। प्लेटो के साम्यवाद की व्यवस्था केवल आदर्श शासक के लिए ही थी, जबकि आधुनिक साम्यवाद की व्यवस्था संपूर्ण नागरिकों पर लागू की की जाती है या होती है। तो इसके बारे में बताया है कि प्लेटो का साम्यवाद जैसा कि नटाई एक विद्वान हैं, उन्होंने कहा है कि प्लेटो का साम्यवाद अर्ध साम्यवाद है। मतलब उनका मानना है कि प्लेटो का साम्यवाद साम्यवाद ही नहीं है, यह अर्ध साम्यवाद है, क्योंकि यह केवल शासक व सैनिक वर्ग पर ही लागू करता है। संपत्ति से सैनिक वर्ग को और शासक वर्ग को अलग करता है या उनसे वंचित करता है, निजी परिवार से भी उन्हीं को वंचित करता है। इसलिए नटाई ने इसको अर्ध साम्यवाद की संज्ञा दी है, क्योंकि यह केवल शासक व सैनिक वर्ग पर ही लागू होता है, जिसकी संख्या संपूर्ण जनसंख्या की बहुत कम है या कि आधी से भी बहुत कम है, जबकि आधुनिक साम्यवाद राज्य के सभी नागरिकों पर लागू होता है। ये दूसरा अंतर जो आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद में देखा गया है या बताया गया है, वो इस प्रकार है कि ये अर्ध साम्यवाद के रूप में ही इसको कई विद्वानों ने माना है, जिसमें नटाई हैं। और ये बात सही भी है कि राज्य की जनसंख्या के बहुत कम भाग पर या बहुत कम संख्या पर इस व्यवस्था को लागू किया गया है और आधुनिक साम्यवाद को संपूर्ण नागरिकों पर लागू किया जाता है। तीसरा अंतर जो बताया गया है, आर्थिक ढांचे के संबंध में अंतर है। प्लेटो का साम्यवाद राज्य के आर्थिक ढांचे में कोई हस्तक्षेप नहीं करता है। क्योंकि प्लेटो का दर्शन या प्लेटो का विचार अर्थ के लिए था ही नहीं, वो तो एक आदर्श राजा के लिए उसने सारी व्यवस्था, चाहे शिक्षा की योजना हो, चाहे साम्यवाद की योजना हो, और ये सारी चीज़ें वो आदर्श शासक की प्राप्ति के लिए करता है। इसलिए प्लेटो के साम्यवाद राज्य के आर्थिक ढांचे में कोई हस्तक्षेप नहीं करता है, इसमें उत्पादन प्रक्रिया प्रभावित नहीं होती है। जबकि आधुनिक साम्यवाद राज्य के आर्थिक कार्यों को राज्य के नियंत्रण में रखते हुए उत्पादन प्रक्रिया को प्रभावित करता है। आ, जैसा कि हम आज के साम्यवादी राज्यों में देखते हैं देखते हैं कि आर्थिक संसाधनों पर संपूर्ण अधिकार राज्य का होता है और वो राज्य के नियंत्रण में रहकर ही उत्पादन या वितरण का कार्य राज्य के नियंत्रण में रहकर ही करते हैं। ये तीसरा बड़ा अंतर आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद में देखा गया है। चौथा जो अंतर आधुनिक और प्लेटो के साम्यवाद में है, वो है पारिवारिक साम्यवाद के संबंध में अंतर। ये भी स्पष्ट है, इसके टाइटल से ही क्लियर हो रहा है कि प्लेटो का साम्यवाद संपत्ति और निजी परिवार के रूप में में था, जबकि के आधुनिक साम्यवाद केवल संपत्ति के साम्यवाद के रूप में ही देखा जाता है। प्लेटो के साम्यवाद में संपत्ति की सामूहिक व्यवस्था के साथ साथ स्त्रियों के साम्यवाद की भी व्यवस्था करता है, क्योंकि प्लेटो संपत्ति के साथ साथ ही स्त्रियों के साम्यवाद की बात भी करता है, क्योंकि उसको आदर्श राजा की प्राप्ति करनी है और संपत्ति और स्त्रियों से या परिवार से उसमें लोभ, लालच, स्वार्थ, अपना पराया और भ्रष्टाचार आदि की भावनाएँ उसमें आ सकती हैं और वो अपने लक्ष्य से या अपने धर्म से या अपने कर्म से विचलित हो सकता है, इसलिए उसने संपत्ति और परिवार के साम्यवाद की बात की है। जबकि आधुनिक साम्यवाद स्त्रियों के साम्यवाद की किसी भी प्रकार की व्यवस्था की बात नहीं करता है। पांचवा जो अंतर है, नगर राज्यों एवं अंतर्राष्ट्रीयता का अंतर। प्लेटो के समय में यूनान में नगर राज्य थे और आज की तुलना में उनकी अगर देखा जाए तो जनसंख्या, भूभाग और व्यवस्थाओं में बहुत बड़ा अंतर है। प्लेटो को अपने साम्यवाद का प्रतिपादन केवल यूनान के छोटे छोटे राज्यों को दृष्टि में रखकर किया था, जबकि आधुनिक साम्यवाद एक ऐसी नवीन व्यवस्था स्थापित करना चाहता है जिसमें राष्ट्रीय राजाओं के साथ साथ संपूर्ण विश्व राज्यों में मजदूर वर्ग की आर्थिक आधारभूत एक, एकता में विश्वास करता है। नगर राज्यों और अंतर्राष्ट्रीयता का अंतर भी समझ में आता है, क्योंकि प्लेटो के समय में यूनान में छोटे छोटे नगर राज्य थे और वो केवल उनके लिए व्यवस्था करता है, जबकि आधुनिक साम्यवाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जिसमें बहुत बड़े बड़े राष्ट्र हैं और उनके साथ आपसी विदेश नीति के, राजनयिक के और एक दूसरे की नीतियों से प्रभावित होने के, इवन यूएनओ तक को प्रभावित करने के उसमें लक्ष्य होते हैं। तो ये बहुत बड़े विस्तार के रूप में भी देखें तो ये बहुत बड़ा अंतर है। वो छोटे छोटे नगर राज्यों के लिए था प्लेटो का साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने की बात करता है। और छठा जो अंतर है वो स्वरूप का अंतर है। प्लेटो का साम्यवाद अपने स्वरूप में आध्यात्मिक है, क्योंकि उसने अभिभावक वर्ग को निजी संपत्ति से वंचित किया है। वह निजी संपत्ति को कर्तव्य परायण पालन में एक बाधा मानता है, जबकि आधुनिक साम्यवाद पूर्णतया भौतिक है और यह संपत्ति की अनिवार्यता को स्वीकार करते हुए समान वितरण पर बल देता है। स्वरूप का अंतर इस रूप में है कि प्लेटो अभिभावक वर्ग को या शासक वर्ग को संपत्ति से या निजी संपत्ति से वंचित करता है, क्योंकि वो उसका मानना था कि वो अगर निजी संपत्ति अभिभावक वर्ग की या शासक वर्ग की होगी तो वो अपने पथ से भ्रष्ट हो जाएगा और अपना कर्तव्य पालन सही से नहीं कर पाएगा। जबकि आधुनिक साम्यवाद पूर्णतया भौतिक है और ये संपत्ति की अनिवार्यता को स्वीकार करके उसके समान वितरण पर बल देता है, जो कि राज्य के द्वारा किया जाएगा।
और अगला अंतर है व्यवहारिकता का अंतर। प्लेटो का साम्यवाद पूर्णतः अव्यवहारिक है और इसलिए इसे कभी व्यवहार में लागू नहीं किया गया। किंतु आधुनिक साम्यवाद के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि आधुनिक साम्यवाद को अनेक देशों में लागू किया गया और काफ़ी समय तक ये साम्यवादी व्यवस्था चली। यद्यपि अनेक राज्यों में आधुनिक साम्यवाद असफल भी रहा है, किंतु वर्तमान में भी अनेक राज्यों में इसका अस्तित्व पाया जाता है। व्यवहारिकता का अंतर में ये कहा जा सकता है कि <coughs> प्लेटो के द्वारा दी गई साम्यवादी व्यवस्था, जिसमें निजी परिवार और निजी संपत्ति की साम्यवाद की बात करता है और अभिभावक वर्ग और सैनिक वर्ग के लिए ऐसी बात करके आदर्श राज्य की स्थापना की बात करता है, तो न तो ऐसा आदर्श राज्य स्थापित हो पाया और न ही निजी संपत्ति और निजी परिवार के साम्यवाद की व्यवस्था वो कर पाया। जबकि आधुनिक व्यवहार साम्यवाद व्यवहारवाद पर या व्यवहारिक दृष्टिकोण पर लागू होता है और आधुनिक समय में कई राष्ट्रों में ये सफल और असफल रहा है और अभी भी अनेक राज्यों में इसका अस्तित्व है। और अंतिम जो अंतर प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद में बताया जा सकता है वो ये है साधन संबंधी अंतर। आधुनिक साम्यवादी विचारधारा साम्यवादी समाज की स्थापना के लिए मजदूर वर्ग या सर्वहारा वर्ग द्वारा पूंजीपतियों को समाप्त करने व शासन की शक्ति, शक्तियाँ प्राप्त करने के लिए हिंसा व क्रांति को अवश्य आवश्यक मानता है। आधुनिक साम्यवाद की जो विचारधारा है वो मजदूर वर्ग के लिए या सर्वहारा वर्ग, जिसमें कोई जाति या कोई विशेष समुदाय वर्ग नहीं होगा, वो सब पूंजीवादियों के खिलाफ हैं कि पूंजीवादियों को समाप्त करके शासन की शक्तियाँ प्राप्त कर लें और उसके लिए हिंसा और क्रांति की आवश्यकता हो तो वो भी आ, कर सकते हैं। ऐसी अनिवार्यता या बाध्यता उसमें नहीं है। दोनों ही चीज़ें उसमें हो सकती हैं। हिंसा और क्रांति का इस्तेमाल भी हो सकता है और सामान्य समझ को काम में लेकर भी आधुनिक साम्यवाद या सर्वहारा सर्वहारा वर्ग पूंजीपतियों के खिलाफ अपना आंदोलन कर सकता है। जबकि प्लेटो ने अपने साम्यवाद को स्थापित करने के लिए कोई साधन नहीं बताए हैं। प्लेटो केवल शिक्षा व्यवस्था को ही इसका साध, साधन मानता है। इसलिए साधन संबंधी अंतर भी प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद में बताया जा सकता है। निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं कि प्लेटो का साम्यवाद आधुनिक साम्यवाद से इतना भिन्न या अलग है कि टेलर के इस कथन को स्वीकार करना पड़ता है कि रिपब्लिक से समाजवाद और साम्यवाद के संबंध में बहुत कुछ कहे जाने के बावजूद न तो इस ग्रंथ में समाजवाद पाया जाता है और न ही साम्यवाद। आज की इस क्लास में इतना ही और हमारे हमारे क्लास में प्लेटो के साम्यवादी विचारों का ये टॉपिक था, ये यहीं समाप्त होता है। अगले टॉपिक में, अगले ही क्लास में हम एक नए टॉपिक पर बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।